सब्सक्राइब करें THE SPEED STUDY चैनल को और घंटी वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ।
दोस्तों, आज शाम को शुरू होने वाली पढ़ो और जीतो प्रतियोगिता में हिस्सा जरूर लें। नमस्कार दोस्तों, आपका अपने परिवार THE SPEED STUDY पर एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग नॉलेज स्पेशल में आज अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपको बता दें कि पिछला वीडियो हमने डाला था जिसमें साइंस के 30 क्वेश्चन थे, 10 मिनट में मात्र 30 क्वेश्चन। तो इसी प्रकार से हम लोग सीरीज ये चलाते रहेंगे। आपको डेली जो है आपको 10 क्वेश्चन, 15 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन की सीरीज मिलती रहेगी। तो जैसा कि पिछले वीडियो में हमने 30 प्रश्न डिस्कस किया था, उसी क्रम में आज हम लोग CHEMISTRY के प्रश्नों पर डिस्कस करेंगे और CHEMISTRY के 40 प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, तरंग चलती है तो वह अपने साथ ले जाती है, क्या ले जाती है? तो इसका सही ऑप्शन होगा ऊर्जा ले जाती है। जी हाँ दोस्तों, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का जो किरीट भाग होता है वो दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन अगर हम बात करें तो कपड़ों से जंग के धब्बे हटाने के लिए क्या प्रयोग किए जाते हैं? जी हाँ दोस्तों, कपड़ों से जंग के धब्बे जो है हटाने के लिए ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गन्ने में लाल सड़न रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? गन्ने में लाल सड़न लाल सड़न रोग, देखिए आप देखते होंगे कि लाल लाल सड़ जाता है गन्ना, लाल कलर का हो जाता है वहाँ पे, तो वो किसके द्वारा होता है? तो वो कवक के द्वारा होता है। जी हाँ दोस्तों, आगे अगर बात करें तो टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? इसको तो सबको पता होगा कि जे एल बेयर्ड ने किया था। टेलीविज़न का आविष्कार जे एल बेयर्ड ने किया था। किस प्रकार के ऊतक शरीर के सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? जी हाँ दोस्तों, किस प्रकार के ऊतक शरीर के सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? तो एपिथेलियम ऊतक जो होता है ये शरीर का सुरक्षा कवच कहलाता है। जी हाँ दोस्तों, अगला प्रश्न अगर हम बात करें तो लिखा है कि मनुष्य ने सर्वप्रथम किस जंतु को अपना पालतू बनाया था? जी हाँ दोस्तों, मनुष्य ने सर्वप्रथम अपना पालतू किस जानवर को बनाया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कुत्ता। मनुष्य ने सबसे पहले कुत्ता पाला था। अगले प्रश्न की बात करें तो किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था? जी हाँ दोस्तों, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था? तो वो थे डेवी। ठीक, उन वैज्ञानिक का नाम क्या था? डेवी था। फिर अगर हम बात करें कि हीरा चमकदार क्यों दिखाई देता है, तो अगर हम बात करें तो आंतरिक परावर्तन के कारण, क्योंकि देखिए हीरा जो होता है वो इस कोण पर झुका होता है कि उसका बार-बार परावर्तन होता रहता है और अंदर ही अंदर परावर्तन होता रहता है, इसलिए जब एक बार प्रकाश अंदर प्रवेश कर गया ना तो फिर बाहर नहीं आ पाता और इसी की वजह से वो चमकदार दिखाई देता है। आगे हम बात करें तो गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तो गोबर गैस में मुख्य रूप से मीथेन पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, वहीं अगला प्रश्न देखिए निम्न में से कौन सा आहार शरीर के नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है? जी हाँ दोस्तों, कौन सा ऐसा आहार है जो कि ऊतक की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है? तो वो पनीर है। इसीलिए देखिए जब आप जिम उम जाते हैं तो अंडे से ज़्यादा जो है पनीर से फ़ायदा होता है। वहीं अगला प्रश्न अगर हम बात करें तो निम्नलिखित में से कौन एक उड़ने वाली छिपकली है? तो जी हाँ दोस्तों, ड्रेको। ड्रेको एक ऐसी छिपकली है जो उड़ती भी है। वहीं अगला प्रश्न देखिए, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो अंगूर में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। फिर वहीं आगे प्रश्न देखिए तो कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन कहलाता है। कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन जो है वो ऑन्कोलॉजी कहलाता है। ऑन्कोलॉजी मतलब कैंसर से संबंधी रोग का अध्ययन। वहीं अगला बात करें तो घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? तो किंग कोबरा। किंग कोबरा एक ऐसा सांप है जो कि घोंसला बनाता है। वहीं हम आगे बात करें तो भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली कौन सी है? जी हाँ दोस्तों, भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली तो व्हेल शार्क है। व्हेल शार्क भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली है। वहीं हम आगे बात करें तो दालें किसका एक अच्छा स्रोत होती हैं? जी हाँ दोस्तों, दालें मतलब दाल जो है वो किसका स्रोत होती है? तो प्रोटीन का। प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत जो माना जाता है वो दाल को माना जाता है। वहीं हम आगे बात करें तो देसी घी में सुगंध क्यों आती है? जी हाँ दोस्तों, देसी घी में जो सुगंध आती है वो क्यों आती है? तो डाई एसिटिल के कारण आती है। जी हाँ दोस्तों, डाई एसिटिल के कारण आती है। वहीं अगले प्रश्न पर चर्चा करें कि इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? दोस्तों मैं बता दूं कि लाल रंग का विक्षेपण जो होता है वो सबसे अधिक होता है इंद्रधनुष में। इंद्रधनुष में लाल रंग का विक्षेपण सबसे अधिक होता है। और वहीं अगर हम विकिरण की बात की जाए, फैलाव की बात की जाए तो बैंगनी रंग का विकिरण जो है सबसे अधिक होता है। इसी की वजह से हमको आसमान नीला दिखाई देता है। सूर्य की किरण में कितने रंग होते हैं? जी हाँ दोस्तों, श्वेत प्रकाश में सात कलर होते हैं और जिनका नाम अगर आप जानें तो उनका नाम होता है विबग्योर। जी हाँ दोस्तों, उसका नाम क्या है? विबग्योर। तो वी से वायलेट, आई से इंडिगो, बी से ब्लू, जी से ग्रीन, वाई से येलो, ओ से ऑरेंज और आर से रेड। वहीं अगर हम बात करें टाइपराइटर या टंकण मशीन, टाइपराइटर मतलब वही जो आप लोग देखते होंगे स्टेनोग्राफर का आता है फॉर्म, तो उसमें टाइपराइटर वही टंकन मशीन जिसको कहते हैं, उसका आविष्कार किसने किया था? तो सेल्स ने किया था, सोल्स।
टंकन मशीन का आविष्कार सोल्स ने किया था। फिर अगला प्रश्न देखिए तो सिरका को लैटिन भाषा में क्या कहा जाता है? तो सिरका को लैटिन भाषा में एसीटम कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, एसीटम कहा जाता है। फिर वहीं आगे बात करें तो दूध की शुद्धता का मापन किस यंत्र से किया जाता है? तो दूध की शुद्धता का मापन जो है लैक्टोमीटर से किया जाता है। किससे किया जाता है? लैक्टोमीटर से किया जाता है। पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु तत्व कौन सा है? दोस्तों पृथ्वी पर पाए जाने वाला सबसे अधिक मात्रा में धातु तत्व कौन सा है? तो वो एल्यूमिनियम है। जी हाँ दोस्तों, एल्यूमिनियम है। वहीं हम आगे बात करें तो मोती मुख्य रूप से किस पदार्थ का बना होता है? जी हाँ दोस्तों, मोती मुख्य रूप से किस पदार्थ का बना होता है? तो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। जी हाँ दोस्तों, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और हमें बताइएगा कि इसमें क्या कुछ इम्प्रूवमेंट किया जा सकता है। अगला प्रश्न देखेंगे कि मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? मानव शरीर में अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो ऑक्सीजन पाया जाता है। वहीं आगे प्रश्न की बात की जाए तो आम का वनस्पतिक नाम क्या है? दोस्तों आम का वनस्पतिक नाम क्या है? तो मैंगीफोरा इंडिका, मैंगीफेरा इंडिका जो है आम का वास्तविक नाम है, वनस्पतिक नाम है। फिर वहीं कॉफ़ी पाउडर के साथ मिलाया जाने वाला चिकोरी चूर्ण प्राप्त होता है। देखिए जब आप कॉफ़ी पीते होंगे, देखिए बफर सिस्टम उस्टम में लगा रहता है, तो कॉफ़ी के साथ एक पाउडर डालते हैं, तो वो पाउडर जो है उसको कहते हैं चिकोरी पाउडर, चिकोरी चूर्ण। और ये कहाँ से प्राप्त होता है? तो ये जड़ों से प्राप्त होता है। वहीं हम आगे बात करें तो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? जी हाँ दोस्तों, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत आंवला है। वहीं अगर हम आगे बात करें तो सबसे अधिक तीव्रता की ध्वनि उत्पन्न कौन करता है? सबसे अधिक तीव्रता की ध्वनि की बात की जाए तो बाघ उत्पन्न करता है। जी हाँ दोस्तों, बाघ सबसे अधिक तीव्रता की ध्वनि उत्पन्न करता है। फिर वहीं बात करें कि मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? दोस्तों मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? तो वो होती है आपकी तंत्रिका तंत्र या तंत्रिका कोशिका। दोस्तों दांत मुख्य रूप से किस पदार्थ के बने होते हैं? तो दांत जो होते हैं वो मुख्य रूप से डेंटाइन के बने होते हैं। और अगर शरीर के सबसे ठोस हिस्से की बात की जाए तो वो भी आपका दंतवल्क है, ठीक, जिसको आप जबड़ा बोलते हैं। वहीं किस जंतु की आकृति पैर के चप्पल के समान होती है? जी हाँ दोस्तों, किस जंतु की आकृति पैर के चप्पल के समान होती है? तो वो है पैरामीशियम। पैरामीशियम जंतु है एक जिसकी आकृति पैर के चप्पल के समान होती है। जी हाँ दोस्तों, आज आपने जाना होगा इसे। फिर आगे है निम्नलिखित में से किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं पाया जाता? जी हाँ दोस्तों, किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं पाया जाता? तो चावल, चावल में प्रोटीन नहीं पाया जाता। फिर वही बात करें तो मानव मस्तिष्क जो है लगभग कितने ग्राम का होता है? तो वो 1350 ग्राम का होता है। जी हाँ दोस्तों, मानव मस्तिष्क लगभग 1350 ग्राम का होता है। फिर वहीं बात करें तो रक्त में पाई जाने वाली धातु, ठीक, रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो वो लोहा है आपका। फिर वहीं आगे प्रश्न की बात की जाए तो मांसपेशियों में किस अम्ल के एकत्रित होने से थकावट आती है? जी हाँ दोस्तों, मांसपेशियों में किस अम्ल के एकत्रित होने से थकावट आती है? तो वो है आपका लैक्टिक अम्ल। जी हाँ दोस्तों, लैक्टिक अम्ल से थकावट आती है। फिर वहीं बात करें तो किंडवन का उदाहरण है दूध का खट्टा होना, खाने की ब्रेड का बनना और गीले आटे का खट्टा होना, ये सब किण्वन का उदाहरण है। वहीं अगर हम बात करें तो केचुए की कितनी आंखें होती हैं? दोस्तों एक भी आंख नहीं होती केचुए के, केचुए के एक भी आंख नहीं होती। फिर वहीं अगला प्रश्न किया जाए कि गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है? तो गाजर विटामिन ए का समृद्ध स्रोत है। तो दोस्तों आज हमने 40 प्रश्नों को डिस्कस किया और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद। वीडियो को देखते रहें, लाइक करते रहें, कमेंट करते रहें और शेयर करते रहें।